अपर्णा यादव, मुलायम सिंह यादव के परिवार की बहू और बीजेपी की नेता, इन दिनों जमकर सुर्खियों में है। सियासी गलियारों में कयास हैं कि अपर्णा बीजेपी से इन दिनों नाराज हैं, लेकिन क्या है इसका कारण और क्या अपर्णा यादव का हो रहा है बीजेपी से मोह भंग? चलिए इस पर बात करते हैं, लेकिन इससे पहले जरा जानिए कि इन दिनों सियासी गलियारों में अपर्णा यादव को लेकर के जो कयास हैं उनके पीछे की वजह क्या है। तो अपर्णा यादव ने जब साल 2022 में सपा का दामन छोड़कर बीजेपी ज्वाइन की थी तो इसे यूपी की सियासत में एक बड़े कदम के तौर पर देखा जा रहा था और ये माना जा रहा था कि अब बीजेपी अपर्णा यादव को कोई बड़ा और महत्वपूर्ण पद या जिम्मेदारी दे सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अपर्णा का इंतजार काफी लंबा रहा और इसके बाद लोकसभा चुनाव के दौरान बातें तो यहां तक होती रही कि मैनपुरी या यादव परिवार की पकड़ वाली किसी भी सीट से बीजेपी अपर्णा यादव को चुनाव लड़वा सकती है, लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ। हालांकि अपर्णा भले ही सपा छोड़कर बीजेपी में आ गई हों, पर इस बात को लेकर उनका स्टैंड हमेशा से साफ रहा कि अपने परिवार के लोगों के खिलाफ चुनाव वो नहीं लड़ेंगी। हालांकि 2022 से 2024 तक हुए तमाम चुनावों में कहीं ना कहीं अपर्णा के नाम की चर्चा तो रही, लेकिन फाइनल मुहर नहीं लग पाई। इसके बाद अब बीजेपी ने उन्हें uttar pradesh राज्य महिला आयोग का उपाध्यक्ष बना दिया है, लेकिन अभी तक उन्होंने इस पद पर ज्वाइन नहीं किया है। कहा जा रहा है कि अपर्णा इस पद से खुश नहीं है, हालांकि उन्होंने सार्वजनिक तौर पर इसको लेकर के कोई बयान नहीं दिया है। इस बीच बीजेपी भी अपर्णा को मनाने की कोशिशें कर रही है। योगी सरकार में मंत्री दयाशंकर सिंह आज अपर्णा यादव से मिलने पहुंचे थे। अपर्णा से मुलाकात उनकी लगभग 45 मिनट तक चली। इस मुलाकात में क्या कुछ बात हुई, दयाशंकर सिंह से सुनिए।
दयाशंकर जी, जिस तरीके से उपाध्यक्ष पद दिया गया और उसके बाद आज ज्वाइनिंग भी थी, नहीं पहुंची, और फिर लगातार पहले बेबी रानी मौर्य ने बातचीत की, फिर आपने भी क्या-क्या बातचीत हुई, किस तरीके से?
नहीं, हमारी कोई इस तरह की नहीं मुलाकात हुई थी हमारी उनसे, और वो एक अच्छी कार्यकर्ता हैं, पार्टी के लिए उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। चुनाव में भी उन्होंने बहुत, चाहे विधानसभा का चुनाव हो, लोकसभा का चुनाव हो, उन्होंने बहुत ही एक कर्मठ कार्यकर्ता के रूप में उन्होंने काम किया। जब से पार्टी में आई हैं, पार्टी के लिए लगातार काम कर रही हैं।
आ, क्या नाराज़गी उनकी है जाहिर, क्या वो शीर्ष नेतृत्व से बात कर रही हैं? इसी क्रम में आप भी गए थे कि कुछ बात करने उनसे कि कुछ चीज़ें सही है?
देखिए, अपर्णा यादव जी पद के लिए भाजपा में नहीं आई है। वो जिस परिवार से आई हैं उस परिवार में लंबे समय तक राजनीति हुई है और उनके लिए कोई ऐसा पद का सवाल ही नहीं है कि पद कोई छोटा हो बड़ा हो या इस तरह का कोई सवाल नहीं है। वो पार्टी के लिए काम करने के लिए आई हैं और उन्होंने एक बहुत बड़ी अपनी एक विरासत को छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में आई हैं, वो पद का के लेकर के कभी वो नाराज नहीं हो सकते।
तो क्या वो उपाध्यक्ष पद पर ज्वाइन करेंगे या अभी कुछ संभावनाएं लग रही हैं? क्योंकि आपसे जब बातचीत हुई होगी तो उन्होंने कुछ तो साफ कहा होगा।
नहीं, जरूर पार्टी का जो भी निर्देश रहा है आज तक उन्होंने पालन किया है। जहां भी पार्टी ने उनको लगाया है, चाहे विधानसभा के चुनाव में, लोकसभा के चुनाव में या पार्टी के कार्यकर्ताओं के कार्यक्रमों में, वो सदैव जाती रही हैं और बहुत ही एक अनुशासित तरीके से पार्टी के लिए उन्होंने काम किया है और मुझे पूर्ण विश्वास है आगे भी वो पार्टी के लिए काम करती रहेंगी।
शीर्ष नेतृत्व से भी क्या बातचीत हुई है उनकी दिल्ली में कि इस पद को लेकर या नाराजगी को लेकर?
नहीं, मेरे ऐसे कोई जानकारी नहीं है। हम लोग भी तो ये मीडिया के माहौल द्वारा ही जानकारी प्राप्त हुआ कि वह उनका मनोनयन हुआ है, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि जो भी दायित्व आज तक पार्टी ने उनको दिया है उसको काम उन्होंने किया है।
तो दयाशंकर सिंह का कहना है कि वो पार्टी की कर्मठ कार्यकर्ता हैं, हालांकि उनके लिए पद का सवाल नहीं है। उन्होंने साफ तौर पर यह तो नहीं बताया कि बातचीत क्या हुई, लेकिन तमाम बातों से ये साफ है कि अपर्णा यादव उपाध्यक्ष के पद से नाखुश हैं। साथ ही बीजेपी उन्हें मनाने की तमाम कोशिशें कर रही है। बहरहाल अब ये देखना दिलचस्प होगा कि अपर्णा यादव का इस पद को लेकर क्या स्टैंड सामने आता है। लखनऊ से आशीष श्रीवास्तव के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak.